जय हिंद दोस्तों, भूगोल की क्लास में आपका स्वागत है। आज हम आपकी कक्षा 11 की जो सेकंड बुक है भारत भौतिक पर्यावरण, उसके पहले चैप्टर भारत स्थिति आकार एवं पड़ोसी देश, इस चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को तैयार करेंगे, जो कक्षा 11 के विद्यार्थियों के साथ साथ राजस्थान की विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे साथियों के लिए समान रूप से इंपॉर्टेंट है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के अपने पहले प्रश्न से, आप भी साथ में भाग लीजिएगा। पहला प्रश्न है कि वर्तमान में भारत में क्रमशः कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश है? ऑप्शन आपके सामने लिखे हुए हैं, 28 राज्य 8 केंद्र शासित प्रदेश, 29 राज्य 7 केंद्र शासित प्रदेश, 28 राज्य 9 केंद्र शासित प्रदेश या 29 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश। इस चैप्टर में सबसे पहले तो आपको यही पता होना चाहिए भी वर्तमान में कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश है। तो ध्यान रखिए, अच्छे से दिमाग में सेट कर लो, 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश है। तो यानी पहला ऑप्शन अपना सही है। आपको पता है पहले 29 राज्य होते थे, लेकिन जम्मू कश्मीर को राज्य का दर्जा अब नहीं है, वो केंद्र शासित प्रदेश बना दिए थे और उससे और कौन-कौन से केंद्र शासित आपस में मिल गए उन सब पर चर्चा भी आगे कर लेंगे। तो ध्यान रखिएगा 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश। दूसरा प्रश्न है आपके सामने, जम्मू कश्मीर राज्य को विभाजित करके दो केंद्र शासित प्रदेश बना दिए, एक जम्मू कश्मीर नाम से और दूसरा लद्दाख। ये कब बनाई ये बताना है। जम्मू कश्मीर राज्य से इसको विभाजित करके जम्मू कश्मीर और लद्दाख दो यूनियन टेरिटरी बना दिए। आपको पता है जम्मू कश्मीर 370, 370 धारा हटने की नोटिफिकेशन याद होगा 2 नवंबर 2019 है, लेकिन इन दोनों को केंद्र शासित बनाने का जो नोटिफिकेशन जारी हुआ वो तारीख है 31 अक्टूबर 2019। 31 अक्टूबर 2019 को जम्मू कश्मीर और लद्दाख दो केंद्र शासित प्रदेश है वो बनाए गए। अगला प्रश्न है तीसरा, दादरा और नगर हवेली केंद्र शासित प्रदेश को तथा दमन और दीव केंद्र शासित प्रदेश को एकीकृत कब किया गया? यानी पहले ये दो केंद्र शासित प्रदेश अलग-अलग थे, दादरा और नगर हवेली और दूसरा दमन और दीव, लेकिन अब इन दोनों को एक कर दिया गया है और हमें यह बताना है भी इन दोनों को एक कर कर एक केंद्र शासित प्रदेश कब बने। अब कंफ्यूजन दूर हो गया होगा भी पहले 29 राज्य थे, जम्मू कश्मीर अलग हो गया तो 28 बन गए, और दो केंद्र शासित प्रदेश बन गए। तो पहले केंद्र शासित प्रदेश सात थे और दो और बन गए तो नौ हो जाने चाहिए थे, नौ ही हो गए थे। लेकिन बाद में इन दोनों को दादर नगर हवेली और दमन दीव को एक कर दिया तो एक फिर कम हो गया, तो कितने बच गए थे? 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हो गए वर्तमान में। और वो तिथि कौन सी है? वो है 26 जनवरी 2020 को। याद रखिएगा, 26 जनवरी 2020 को दादरा और नगर हवेली और दमन और दीव केंद्र शासित प्रदेश को एक ही कर दिया था। इन पर आधारित भी कुछ क्वेश्चन और हैं, आगे देखते हैं। दादरा और नगर हवेली और दमन और दीव केंद्र शासित प्रदेश, अब ये पूरा इतना बड़ा एक नाम है भाई, दादरा और नगर हवेली और दमन और दीव, अब ये इतना बड़ा नाम से एक केंद्र शासित प्रदेश है। हमें बताना है अब इसकी राजधानी किसे बनाया गया है, भी दमन, दीव, सिलवासा या जोधपुर। तो इसकी जो राजधानी है वो है दमन। ध्यान रखिएगा, इस केंद्र शासित प्रदेश की वर्तमान में राजधानी दमन है। अगला प्रश्न देखिएगा, जम्मू कश्मीर को तोड़कर जम्मू कश्मीर और लद्दाख दो केंद्र शासित प्रदेश बन गए, तो यहाँ लद्दाख जो केंद्र शासित प्रदेश है उससे जुड़ा सही विकल्प बताना है आपको। भारत के सबसे विरल जनसंख्या वाले भागों में से एक है, यह सही बात है। इसमें दो जिले ही हैं, कारगिल और लद्दाख, बिल्कुल सही है। और लद्दाख की जो राजधानी है वो लेह है, ये भी सही है। तो इसका मतलब ये तीनों कथन ही सही है, तो चौथा अपना उपरोक्त सभी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिएगा छठा, जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश की ग्रीष्मकालीन राजधानी। जम्मू कश्मीर जो केंद्र शासित प्रदेश है, गर्मियों में इसकी राजधानी कौन सी होती है? क्योंकि आपको याद होगा जम्मू कश्मीर की मौसम बदलते ही राजधानी बदल जाती है थोड़े टाइम के लिए। गर्मियों में राजधानी कौन सी है? गर्मियों में भी ठंडे इलाकों में जाएंगे तो श्रीनगर रहती है, और यही जब वहां सर्दी का मौसम आ जाता है तो राजधानी कौन सी हो जाती है? सर्दियों में जम्मू हो जाती है। तो अब गर्मी का मौसम चल रहा है, इसका मतलब सारा प्रशासनिक कार्य वहां श्रीनगर से ही होता है। तो जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश की ग्रीष्मकालीन राजधानी श्रीनगर है। अगला प्रश्न देखिएगा सातवां, निम्न में से कौन सा अक्षांशीय विस्तार भारत की संपूर्ण भूमि के विस्तार के संदर्भ में प्रासंगिक है? सीधी सी बात है, भारत का अक्षांशीय विस्तार बताना है। ऑप्शन आपके सामने लिखे हुए हैं, गौर कीजिएगा, NCERT में आपने ये क्वेश्चन पढ़ा भी होगा। तो कौन सा है भी सही इसका? आठ डिग्री चार मिनट उत्तर से सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तरी अक्षांश, नॉर्थ नॉर्थ है, ध्यान रखिएगा। आठ डिग्री चार मिनट उत्तर से सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तरी अक्षांश। और एक चीज और ध्यान रखिए, आपको पता है साइड में अपना एक द्वीप है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह है।
और उस अपने हमारे देश का जो दक्षिणी सीमा है, जो बंगाल की खाड़ी में यानी निकोबार का जो एंडिंग पॉइंट है, अगर उसकी बात कर लेते हैं तो कहां से स्टार्ट हो जाता है अपना अक्षांश? छह डिग्री पैंतालीस मिनट से हो जाता है, ये भी ध्यान रखिएगा। जब हम दक्षिणी जो सीमा है अपनी बंगाल की खाड़ी में, वहां छह डिग्री पैंतालीस मिनट उत्तरी अक्षांश से निर्धारित होती है और मुख्य भूमि है वो आठ डिग्री चार मिनट उत्तर से सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तरी अक्षांश। अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार पता होना ही चाहिए। अब आपसे ये पूछ लूं भी भारत का देशांतरीय विस्तार कितना है, तो याद होगा ना, अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर से सैंतीस डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर। तो अक्षांश और देशांतर याद हो। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किस देश की भारत के साथ सबसे लंबी स्थलीय सीमा लगती है? तो भारत के पड़ोसी देशों के नाम पता होना चाहिए और किसके साथ कितनी सीमा लगती है। तो सबसे लंबी स्थलीय सीमा किस देश के साथ लगती है? वो है बांग्लादेश के साथ, चार हजार छियानवे किलोमीटर। अगला प्रश्न देखिएगा नौवां, निम्न में से कौन सा देश क्षेत्रफल में भारत से बड़ा है? बहुत प्यारा प्रश्न है, भारत से बड़ा देश इनमें से कौन सा है? अब आपको यहां कुछ तथ्य पता होना चाहिए। भारत का क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सा स्थान है, एक तो ये पता होना चाहिए, सातवां स्थान है भाई। अब भारत से बड़े जो सात देश हैं, छह, उनके नाम पता होना चाहिए। एक तो रूस है क्षेत्रफल की दृष्टि से, उसके बाद कनाडा आता है, फिर चीन की बात करते हैं, अमेरिका आ गया, यूएसए, ब्राजील और एक आ गया ऑस्ट्रेलिया। ये छह देश हैं जो भारत से बड़े हैं क्षेत्रफल की दृष्टि से। अब प्रश्न, नाम ये अच्छे से पता होना चाहिए भी इनके बारे में। कौन सा देश क्षेत्रफल में भारत से बड़ा है, तो ऑप्शन क्लियर कट है, वो कौन सा है? चाइना। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्नलिखित याम्योत्तर में से कौन सा भारत का मानक याम्योत्तर है? यानी भारत का प्रमाणिक समय किसे माना गया है? भारत का मानक याम्योत्तर यानी भारत का प्रमाणिक समय किस देशांतर को माना गया है, ये बताना है। अच्छे से पता होगा, साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर, साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर। अब आप ये बताइएगा, ये अपना देशांतर जो है भारत का मानक याम्योत्तर, ये कितने राज्यों से होकर गुजरता है? नीचे ऑप्शन में बताए, कमेंट करके बताइएगा। अगला प्रश्न है, अगर आप एक सीधी रेखा में, सीधी रेखा में राजस्थान से नागालैंड की यात्रा करें तो, यानी पश्चिम से पूर्व की ओर जा रही हो, तो निम्नलिखित नदियों में से किस एक को आप पार नहीं करेंगे?
यानी आप राजस्थान से पूर्वोत्तर में नागालैंड की तरफ जा रहे हो सीधी रेखा में, तो बीच में कौन सी नदी नहीं आएगी ये बताना है भी। यमुना आ जाएगी, ब्रह्मपुत्र आ जाएगी और गंगा आ जाएगी, ये तो सारी चलती इधर है भाई, यहीं तो आती है सारी इसी साइड में। तो यमुना आएगी, ब्रह्मपुत्र आएगी, गंगा आएगी, कौन सी नहीं आएगी भी? सिंधु नहीं आएगी, सिंधु तो ऊपर ही रह गई, थोड़ी सी भारत के अंदर बह के उसके बाद पाकिस्तान में चली जाती है, तो सिंधु को पार नहीं करेंगे। अगला प्रश्न देखिएगा बारहवां, भारत का सीमा अंतर्गत क्षेत्र का समुद्री भाग की तरफ फैलाव है। भारत का सीमा अंतर्गत क्षेत्र आगे समुद्र की ओर कितना फैला हुआ है ये बताना है, समुद्री मील में बताना है, तो कितना है? ऑप्शन आपके सामने लिखे हुए हैं, वो है 12 समुद्री मील, यानी लगभग 21.9 किलोमीटर है। किलोमीटर में बात करें तो आप ये जरूर ध्यान रखिएगा, एक समुद्री मील है वो लगभग 1.8 किलोमीटर के बराबर होता है। एग्जैक्ट बात करूं तो 1.824 यानी 1 किलोमीटर 824 मीटर हो गया, तो लगभग 1.8 किलोमीटर। तो 12 समुद्री मील अर्थात 21.9 किलोमीटर तक भारत की सीमा है वो मानी जाती है समुद्र के अंदर। अगला प्रश्न है, भारत की उत्तर से दक्षिण तक वास्तविक दूरी कितनी है? उत्तर से दक्षिण तक, नॉर्थ से साउथ तक कितनी दूरी है भी? वो है 3214 किलोमीटर, 3214 किलोमीटर। और पूर्व से पश्चिम भी ध्यान रखिएगा, पूर्व से पश्चिम की बात करें तो कितना आता है? 2933 किलोमीटर है भी, 2933 किलोमीटर है। अगला प्रश्न देखिएगा चौदहवां, भारतीय सम, मानक समय ग्रीनविच मध्य समय से कितना आगे है? भारतीय मानक समय जो साढ़े बयासी डिग्री है वो जीएमटी ग्रीनविच मध्य जो टाइम है उससे कितना आगे है भी? वो है साढ़े पांच घंटे, साढ़े पांच घंटे यानी पांच घंटे तीस मिनट, ये ऑप्शन हो गया अपना। अगला प्रश्न देखिएगा, पंद्रहवां प्रश्न है कि संयुक्त राज्य अमेरिका में समय कटिबंधों की संख्या कितनी है? यानी टाइम का डिसाइड करने के लिए जैसे अपने भारत में एक ही मानक रेखा है साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर, उसी प्रकार यूएसए की बात करें, यूएसए और यूएसए क्यों, साथ में दूसरा देश भी कर लेते हैं कनाडा, यूएसए और कनाडा, इन दोनों के अंदर टाइम डिसाइड करने के लिए, क्योंकि इनकी जो चौड़ाई है वो बहुत ज्यादा है इन राज्यों की, इसलिए टाइम जोन है वो एक से ज्यादा है। और यहां ये पूछा है कितना है, तो आपको बताना चाहूं वो छह है।
संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा के अंदर टाइम जोन डिसाइड है, वो छह समय जोन के आधार पर डिसाइड होते हैं। एक और प्यारा सा प्रश्न है भी, रसिया की बात करें, रसिया क्योंकि सबसे ज्यादा फैला हुआ है, चौड़ाई ज्यादा है, रसिया के अंदर 11 टाइम जोन है भी, 11 समय कटिबंधों के अंदर बांटा बांटा हुआ है। इसी प्रकार अगर बात करूं मैं ऑस्ट्रेलिया की बात करूं, मैं ब्राजील की बात करूं और इंडोनेशिया की बात करें, इन तीनों की बात करें तो ये तीन टाइम जोन है। ऑस्ट्रेलिया में तीन टाइम जोन है और ब्राजील में तीन टाइम जोन है और इंडोनेशिया में भी तीन टाइम जोन है। अमेरिका और कनाडा में छह टाइम जोन है और रशिया के अंदर सबसे ज्यादा ग्यारह समय कटिबंध है। उनके आधार पर ही टाइम डिसाइड होता है उन क्षेत्रों का। अगला प्रश्न है कि भारत का क्षेत्रफल विश्व के स्थलीय धरातल का कितने प्रतिशत भाग है? अभी भारत का जो क्षेत्रफल है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सातवां स्थान है, जो विश्व के स्थलीय धरातल का कितना प्रतिशत है? बिल्कुल सिंपल सा, और वो है दो पॉइंट चार प्रतिशत। इतनी भूमि हमारे पास है अभी। लेकिन जनसंख्या की दृष्टि पर हम जन क्षेत्रफल में जरूर सातवां है, लेकिन जनसंख्या में हम दूसरे स्थान पर है चाइना के बाद। अगला प्रश्न देखिए कि भारत से मन्नार की खाड़ी और पाक जल संधि के द्वारा अलग हुआ देश कौन सा है? मन्नार की खाड़ी और पाक जल संधि भारत को किस देश से अलग करती है? वो देश कौन सा है भाई? वो है श्रीलंका। श्रीलंका। और ध्यान रखिएगा, दो जो देश है अपने साउथ के अंदर, एक तो श्रीलंका है और दूसरा है मालदीव। श्रीलंका और मालदीव है, हिंद महासागर में है ये, और ये दोनों ही द्वीपीय देश है। तो ध्यान रखिए, भारत के दो द्वीपीय पड़ोसी देश भी हैं, एक श्रीलंका और मालदीव, जो कि कहाँ है? हिंद महासागर के अंदर है। जो श्रीलंका वाला साइड, जो श्रीलंका है वो बंगाल वाले, बंगाल की खाड़ी की साइड में है, और जो मालदीव है वो थोड़ा अरब सागर वाली साइड में हो गया। तो श्रीलंका और मालदीव हिंद महासागर में स्थित दो द्वीपीय देश हैं जो भारत के पड़ोसी हैं। अगला प्रश्न है कि भारत में पूर्व से पश्चिम तक की दूरी कितनी है? लीजिए, पहले आ गया था ना अपने, पहले उत्तर से दक्षिण आया था, अभी उत्तर से दक्षिण तीन हजार दो सौ चौदह किलोमीटर की बात की थी, और अब आ गया पूर्व से पश्चिम, जो हमने वही बात कर ली थी दो हजार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर, दो हजार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर है। अगला प्रश्न देखिए उन्नीसवां, भारत में सबसे पूर्वी और सबसे पश्चिमी भाग में समय का अंतर कितना है? पूर्वी और सबसे पश्चिम, यानी पूर्व से पश्चिम की बात करें इन दोनों की, तो आप अब आपको क्या पता होना चाहिए, इनके देशांतर पता होना चाहिए। यहां आपको पता है सत्तानवे डिग्री 25 मिनट पूर्वी देशांतर से अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर है। इनका डिफरेंस निकालें तो लगभग कितना आता है, 30 डिग्री का डिफरेंस आता है। और हमें क्या पता है भी एक जो डिग्री होता है देशांतर वो चार मिनट के बराबर होता है, यानी हमें एक डिग्री देशांतर क्रॉस करने में चार मिनट का समय लगेगा। तो दोनों का लगभग डिफरेंस कितना है, 30 डिग्री। तो 30 डिग्री को चार से गुणा कर दो, कितने मिनट आगे, 120 मिनट आगे। अब यहाँ घंटे में पूछा है तो 60 का भाग दे दो भाई, एक घंटे में 60 मिनट होते हैं, तो उत्तर क्या आ गया, दो घंटे। तो पूर्व से पश्चिम भाग में समय का अंतर क्या रहेगा, दो घंटे। लेकिन हमने अब घड़ी सबके सेम ही बताती है, क्योंकि हमने बीच का मान रखा है ना साढ़े बयासी डिग्री, तो घड़ियों को हम उसके अकॉर्डिंग सेट करते हैं। अगला प्रश्न देखिएगा बीसवां, भारत में द्वीप समूहों सहित संपूर्ण तटरेखा कितनी लंबी है? संपूर्ण तटरेखा यह बताना है आपको, द्वीप सहित संपूर्ण तटरेखा की लंबाई कितनी है, 7517 किलोमीटर है। जलीय सीमा की बात करें इंडिया की तो इकसठ सौ किलोमीटर है भी, और द्वीप साथ में जोड़ देते हैं तो 7517 हो गया। और हमारे देश की जो टोटल स्थलीय सीमा है वो भी हमें पता है 15200 किलोमीटर है। तो ये डाटा सब आपने पढ़ रखे हैं, ये तो इंडिया की बेसिक बात है, इस यूनिट के अंदर हमें आनी भी चाहिए। सिंपल सिंपल क्वेश्चन है। निम्न में से किस स्थान पर सबसे पहले सूर्योदय होगा? अब भाई सूरज दादा कहां से निकलते हैं? सूरज दादा निकलते हैं पूर्व में, तो इसका मतलब पूर्व में जो नजदीक है वहां सबसे पहले सूर्योदय होगा, दिखेगा हमें। गांधीनगर गुजरात में है, पश्चिम में आ गया। भोपाल मध्य प्रदेश में आ गया, रांची भी इधर रह गया। अब क्या रह गया, शिलोंग। शिलोंग मेघालय की राजधानी है। सबसे इन चारों ऑप्शनों में सबसे पूर्वोत्तर जो जगह दे रखी है वो शिलोंग है, तो इसलिए हमें सूर्योदय सबसे पहले कहाँ दिखेगा, शिलोंग में दिखेगा। पूर्वी साइड को पहले डिसाइड करना है ऐसे प्रश्नों में। अगला प्रश्न है कि कन्याकुमारी से गोवा के बीच के तट को क्या कहते हैं? कन्याकुमारी जिसे कुमारी अंतरीप भी कहते हैं, कन्याकुमारी से गोवा के बीच के तट को क्या कहा जाता है? आपको पता है ना, भारत के अंदर इस प्रकार से स्थलीय ये अपना पूर्वी तट है और ये पश्चिमी तट है। पूर्वी तट में उत्तरी सरकार दो हिस्से हैं इसके, उत्तरी सरकार और कोरोमंडल तट आता है, और पश्चिमी तट में अपने तीन आते हैं, एक तो मालाबार तट है, एक कोंकण है और एक सौराष्ट्र, ये नाम दे ही रखे हैं, मालाबार तट, सौराष्ट्र और कोंकण तट। और कोरोमंडल तट है ये अपना इधर पूर्वी तट पर आ गया। तो यहाँ कन्याकुमारी से गोवा के बीच के तट को क्या कहते हैं ये बताना है, तो वो है मालाबार तट भाई, मालाबार तट। अगला प्रश्न देखिए तेईसवां, भारत के जिस राज्य की सीमा किसी अन्य देश से नहीं मिलती वो कौन सा है? जिस राज्य की सीमा अन्य देश से नहीं मिलती, पंजाब की पाकिस्तान से मिलती है, मेघालय और त्रिपुरा की बांग्लादेश से मिलती है, हरियाणा इंटरनल स्टेट है भाई, इसकी किसी के साथ सीमा है वो नहीं बनती। अपने राजस्थान की पाकिस्तान के साथ मिलती है, गुजरात की भी पाकिस्तान के साथ मिलती है, जम्मू कश्मीर की गुजरात के साथ मिलती है। अगला प्रश्न देखिए चौबीसवां, निम्न में से उन देशों के समूह को चुनिए जिसमें सम्मिलित सभी देश क्षेत्रफल में भारत से छोटे हैं। उन देशों के समूह को चुनना है जिसमें शामिल सभी देश जो उस ग्रुप में दे रखे हैं वो सारे देश भारत से छोटे होने चाहिए। अब देखो, अब आपको याद है नौवां प्रश्न किया था जिसमें रूस, कनाडा, चीन, अमेरिका, ब्राजील, ऑस्ट्रेलिया, ये छह भारत से बड़े थे। तो अब उनमें से कौन सा है? पहले में ऑस्ट्रेलिया आ गया, भारत से बड़ा है भी, ये, ये सही नहीं होगा। दूसरे में भी ऑस्ट्रेलिया आ गया, ये उत्तर नहीं हो सकता। तीसरे में अपना कनाडा आ गया जो भारत से बड़ा है, ये नहीं हो सकता। तो ये तीन ऑप्शन तो कट ही गए भी, अब ये नहीं हो सकते। अब तरीका भी देखिए किस प्रकार से हम पर उत्तर के सही उत्तर की तरफ जा रहे हैं। तो म्यांमार, पाकिस्तान, अफगानिस्तान और इराक, ये उन छह देशों में शामिल नहीं है, तो इसलिए ये भारत से छोटे देश हैं सारे इस ऑप्शन के अंदर दिए हुए हैं जो। अगला प्रश्न देखिएगा, भारत के मध्य में से कौन सी रेखा गुजरती है भाई? कर चुके हैं, भारत के मध्य से कौन सी रेखा गुजरती है? सिंपल सी कर्क रेखा गुजरती है। अब प्रश्न बनता है कि कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से गुजरती है भाई? आठ राज्यों से गुजरती है। अब आपको पता होना चाहिए पूर्व से पश्चिम या पश्चिम से पूर्व की भी। अगर पश्चिम से चलें तो गुजरात आ गया पहले, गुजरात से फिर राजस्थान, राजस्थान से ये रेखा मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश के बाद छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ के बाद झारखंड को क्रॉस करेगी और झारखंड के बाद पश्चिम बंगाल को क्रॉस करेगी और उसके बाद पूर्वोत्तर के दो राज्य आगे त्रिपुरा और मिजोरम। तो ये हो गए अपने आठ, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। तो कर्क रेखा है साढ़े तेईस डिग्री जो उत्तरी अक्षांश रेखा है अपनी, वो आठ राज्यों से होकर गुजरती है। अगला प्रश्न, कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से गुजरती है? चलिए अब हो ही गया अपना ये तो आठ राज्यों से, और कौन से हैं उस पर भी बात कर ली आठों राज्यों की।
अगला प्रश्न देखिएगा, क्या भारत की सबसे लंबी सीमा चीन, पाकिस्तान, म्यांमार, बांग्लादेश देश पूछा है अभी किसके साथ है, तो हमें पता है अभी बांग्लादेश के साथ, ये अपना स्टार्टिंग में प्रश्न आ ही गया। भारत की सबसे लंबी सीमा है वो पाकिस्तान सॉरी बांग्लादेश के साथ है। उसके बाद अगला प्रश्न देखिए, क्षेत्रफल के अनुसार बड़े से छोटे राज्यों का सही क्रम। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा और सबसे छोटा, तो देखिए तीन तीन तो हम याद रखते ही हैं। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राजस्थान है, सभी में राजस्थान दे रखा है, यहाँ कोई दिक्कत नहीं। दूसरे नंबर पर आप देखो मध्य प्रदेश तीन में दे रखा है, क्योंकि दूसरा बड़ा राज्य मध्य प्रदेश ही है। तीसरा महाराष्ट्र है जो कि पहले में ही दे रखा है, फिर आंध्र प्रदेश, तो पहला ही हो गया। ध्यान रखिए क्षेत्रफल के अनुसार सबसे बड़ा राज्य है राजस्थान, फिर अपना पड़ोसी मध्य प्रदेश, फिर उसका पड़ोसी महाराष्ट्र और फिर उसका पड़ोसी साइड के अंदर है थोड़ा सा आंध्र प्रदेश। तो राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, ये क्षेत्रफल की दृष्टि से क्रम है। सबसे छोटा राज्य आपको पता है गोवा है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस राज्य से कर्क रेखा नहीं गुजरती है? अपने ऊपर कर चुके हैं ना, कर्क रेखा कितने से गुजरती है? आठ राज्यों से गुजरती है। तो गुजरात उसके अंदर आता है, मध्य प्रदेश उसमें आता है, झारखंड उसके अंदर आता है। गुजरात, राजस्थान, एमपी, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। कौन सा नहीं गुजर, कहां से नहीं गुजरती? बिहार। मोस्टली मैंने देखे हैं कंपटीशनों में जो प्रश्न आते हैं ना, जिस जब कभी भी ये प्रश्न आता है, क्योंकि ये सारे प्रश्न जो आज हमने किए हैं ना, ऐसे प्रश्न ये सभी कंपटीशनों में कहीं ना कहीं पूछे हुए ही हैं। तो नहीं गुजरने वालों में ज्यादातर या तो ऑप्शन आपको बिहार मिलेगा या उड़ीसा मिलेगा, क्योंकि उसके आसपास वाले ही पूछते हैं ज्यादातर केसेस में, मैंने देखा है। तो बिहार यहाँ ऑप्शन नहीं मिलेगा तो उड़ीसा मिल जाएगा। अगर आप कुछ भी नहीं है तो ये ध्यान रख लो भी बिहार और उड़ीसा से कर्क रेखा नहीं गुजरती, ज्यादातर क्वेश्चनों में जो ऑप्शन आते हैं उसके आधार पर। यहां अपना जो ऑप्शन है बिहार, बिहार से है वो नहीं गुजरती है। अगला प्रश्न देखिएगा, क्या मानक समय रेखा भारत के कितने राज्यों से गुजरती है? मानक समय रेखा कौन सी है? मानक समय रेखा साढ़े बयासी डिग्री जो पूर्वी देशांतर है उसकी बात हो रही है। कितने राज्यों से गुजरती है? पांच राज्यों से गुजरती है। ऊपर से नीचे की बात करें तो उत्तर प्रदेश आता है, उसके बाद मध्य प्रदेश, उसके बाद अपना छत्तीसगढ़ आता है और छत्तीसगढ़ के बाद ओडिशा आता है और ओडिशा के बाद आंध्र प्रदेश। इन पांच राज्यों से अपनी मानक समय, एक तो होती है कर्क रेखा और एक है ये साढ़े बयासी डिग्री जिससे हमारे घड़ियों का जो टाइम डिसाइड होता है, ये पांच राज्यों से गुजरती है, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। ध्यान रखिएगा।
तो ये थे आज के अपने 30 क्वेश्चन जो कि आपके फर्स्ट चैप्टर ग्यारहवीं क्लास की सेकंड बुक से लिए गए थे। सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट और किसी न किसी प्रतियोगी परीक्षा में आए हुए हैं। अक्सर इस प्रकार के प्रश्न आ जाते हैं, तो आप स्कूल क्लासरूम के जो स्टूडेंट है वो तो याद करें ही करें, प्लस राजस्थान में कंपटीशन की तैयारी करने वाले जिनके इंडिया जीके सिलेबस में है या इंडिया का जो सब्जेक्ट है वो सिलेबस के अंदर है geography का, उनके लिए ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहा है। उम्मीद करता हूं आज आपको बहुत सी कुछ नई चीज़ें भी सीखने को मिली होगी। तो इसी प्रकार अपनी प्रक्रिया को आगे बढ़ाएंगे और कल अपने आगे इसके सेकंड चैप्टर भारत भौतिक पर्यावरण के उसके ऊपर बात करेंगे। तब तक जय हिंद, जय भारत।